भारत जोड़ो यात्रा में कन्याकुमारी से कश्मीर तक हम चले और यात्रा में एक यात्रा में से एक नारा निकला, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। लाखों युवाओं से मेरी बात हुई, बुजुर्गों से, किसानों से, व्यापारियों से। युवाओं को पूछो पूरे देश में क्या करते हो? मोदी जी की सरकार ने हिंदुस्तान के युवाओं को बेरोजगार कर दिया है। हर युवा कहता है मैं काम करना चाहता हूं, देश को बनाना चाहता हूं, मगर देश में narendra modi की पॉलिसीज ने हिंदुस्तान के युवाओं को की शक्ति को नष्ट कर दिया है। ये देखिए कितना जोश है, देखिए, अब देखिए, इतने जोश से अगर हमने हिंदुस्तान के युवाओं को काम में लगा दिया तो मेड इन चाइना इस दुनिया में दिखेगा ही नहीं, मेड इन इंडिया दिखाई देगा। अब narendra modi करते क्या हैं? बारह हजार करोड़ रुपए के हवाई जहाज में, बारह हजार करोड़ रुपए के हवाई जहाज में, बारह करोड़ रुपए की गाड़ी में घूमते हैं। आपने पिछले दस साल में narendra modi को किसी किसान के साथ देखा है? किसी मजदूर के साथ देखा है? किसी छोटे दुकानदार का हाथ पकड़ते हुए देखा है? नहीं देखेंगे भाई और बहनों। वो आपको हवाई जहाज में अमेरिका जाते हुए देखेंगे, उधर अमेरिका के राष्ट्रपति से गले मिलते हुए देखेंगे, राइट? अदानी के, अदानी जी के साथ फोटो में ऐसे दिखेंगे।
जैसे दो मित्र एक साथ खड़े होते हैं, मगर गरीब किसान के साथ, मजदूर के साथ, बेरोजगार युवा के साथ नहीं दिखेंगे। नरेंद्र मोदी जी किसानों को, मजदूरों को, बेरोजगार युवाओं को मूर्ख समझते हैं। पूरा का पूरा काम अदानी का, सड़कें अदानी की, सीमेंट के प्लांट अदानी के, एयरपोर्ट अदानी के, जयपुर एयरपोर्ट अदानी का, पोर्ट्स अदानी के। पहले अदानी जी दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से 600 नंबर पे थे, दूसरे नंबर तक नरेंद्र मोदी ने अपने मित्रों को पहुंचा दिया। यह सच्चाई है। भाइयों और बहनों, दो तरीके की सरकार हो सकती है। एक जो किसानों के साथ, गरीबों के साथ, मजदूरों के साथ खड़ी होती है, और दूसरी जो अरबपतियों के साथ खड़ी होती है। आप जानते हो बीजेपी अरबपतियों के साथ खड़ी होती है, कांग्रेस पार्टी किसानों के साथ, युवाओं के साथ, मजदूरों के साथ खड़ी होती है। कोविड आया, याद है? यहां पे सब लोगों का कोई मित्र, किसी का भाई, किसी के पिता को कोविड हुआ, लाखों लोगों को कोविड हुआ। कांग्रेस पार्टी ने क्या किया? भीलवाड़ा मॉडल याद है आपको? भीलवाड़ा मॉडल, घर में फूड पैकेट देना शुरू कर दिया, ऑक्सीजन के सिलेंडर लाए, यूथ कांग्रेस के लोग लग गए, ऑक्सीजन सिलेंडर देना शुरू कर दिया, दवाई देनी शुरू कर दी। नरेंद्र मोदी क्या कहते हैं? ओ, थाली बजाओ, थाली बजाओ, थाली बजाओ, मोबाइल फोन की लाइट ऑन करो, लाइट ऑन करो। क्या मतलब है? क्या मतलब है? थाली बजाओ, लाइट ऑन करो। उनका आपने आजकल भाषण देखा होगा, अपने भाषण में पहले कहते थे, मित्रों मैं ओबीसी हूं, मैं पिछड़ी जात का हूं, हर भाषण में।
मैंने जाति जनगणना की बात बोली, पार्लियामेंट में मैंने एक भाषण दिया, मैंने कहा इस देश में जाति जनगणना होनी चाहिए। ताली बजाइए और जोर से ताली बजाइए। मैं बताता हूं आपको जाति जनगणना क्या है, आज मैं आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहले आपसे सवाल पूछता हूं, इस देश में ओबीसी वर्ग के कितने लोग हैं? कोई नहीं बता सकता, कोई नहीं बता सकता। भाइयों और बहनों, इसका कारण है, यह एक साजिश है। आपको आपकी सच्ची जनसंख्या, आपकी सच्ची आबादी नहीं बताना चाहते हैं। भाइयों और बहनों, कम से कम ओबीसी की आबादी इस देश में, पिछड़ों की आबादी इस देश में 50% है। 50% मतलब अगर आप इस देश में कहीं भी 10 लोगों को खड़ा करो, 5 लोग ओबीसी वर्ग के होंगे। आप अपनी शक्ति समझिए। मैंने सवाल पूछा पार्लियामेंट में narendra modi के सामने, मैंने कहा narendra modi जी, आप अपने आप को ओबीसी कहते हो, ओबीसी कहकर आप चुनाव जीते, 12,000 करोड़ रुपए के हवाई जहाज में उड़ते हो, हर रोज नया सूट नया कपड़ा पहनते हो। कभी देखा आपने narendra modi को 2 दिन में जहां उन्होंने नया कपड़ा ना पहना हो, हर रोज 2-3 नए कपड़े पहनते हैं। मैंने उनसे कहा मोदी जी बताइए इस देश में ओबीसी कितने? narendra modi जी का जवाब आता है, भाइयों और बहनों, इस देश में एक ही जात है, वो है गरीब, सिर्फ गरीब, और कोई जात ही नहीं है। मतलब ना ओबीसी, ना दलित, ना आदिवासी, कोई जात नहीं। मगर आप ओबीसी, narendra modi ओबीसी, देश में कोई जात नहीं, देश में सिर्फ गरीबों की एक जात है।
अच्छा, जब समय आया, ओबीसी को उसका हक देने का समय आया, नरेंद्र मोदी के मोदी जी कहते जाति नहीं है, सिर्फ गरीब है हिंदुस्तान में। अच्छा नरेंद्र मोदी जी, अगर देश में एक ही जात गरीब है तो अमीर की कौन सी जात है? तो नरेंद्र मोदी, जैसे ही मैंने ओबीसी जाति जनगणना की बात उठाई, नरेंद्र मोदी कहते जाति नहीं। अब मैंने ये बात उठाई क्यों, मैं आपको बताता हूं। बात इसलिए उठाई, हिंदुस्तान को भाइयों और बहनों एमएलए और एमपी नहीं चलाते। हिंदुस्तान के किसी भी बच्चे से आप पूछो क्या करना चाहते हो, कहेगा मैं आईएएस में जाना चाहता हूं। सही क्यों कहता है? क्योंकि वो जानता है कि आईएएस के अफसर इस देश को चलाते हैं। चुनाव में एमएलए बदल जाता है, एमपी बदल जाता है, आईएएस अफसर कभी नहीं बदलता। ये हिंदुस्तान की सरकार को 90 अफसर चलाते हैं। मतलब हिंदुस्तान का पूरा का पूरा धन, लाखों करोड़ रुपए का बजट ये 90 लोग बांटते हैं। शिक्षा का मामला हो, स्वास्थ्य का मामला हो, डिफेंस का मामला हो, सड़कों का मामला हो, खाद का मामला हो, सारे के सारे निर्णय, बजट के निर्णय ये 90 लोग लेते हैं। अब सवाल मैंने पूछा पार्लियामेंट में, मोदी जी अगर ओबीसी की सरकार है, अगर दलितों की सरकार है, आदिवासियों की सरकार है, तो 90 में से पिछड़े कितने? 90 अफसरों में से पिछड़े कितने? नरेंद्र मोदी चुप हो गए, सारे बीजेपी के लोग चुप हो गए, सन्नाटा।